नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। दुनिया भर में लोगों को लगता है कि सूरज की रोशनी, बिजली का करंट, आग की गर्मी के रूप में जो ऊर्जा है वह कभी पदार्थ का रूप नहीं ले सकती है। यह हमारी आंखों के सामने वस्तु के रूप में दिखने वाली कोई भी चीज ऊर्जा में तब्दील नहीं हो सकती है। हालांकि इसके विपरीत इसे पहली बार वैज्ञानिक तौर पर सिद्धांत के रूप में प्रतिपादित करने वाले महानतम वैज्ञानिक का नाम Albert Einstein है। E is equals to M C square का फॉर्मूला देने वाले Einstein ने ही अपने इस सिद्धांत में कहा था कि ऊर्जा कुछ और नहीं बल्कि द्रव्यमान और उसके गति का ही परिवर्तित रूप है। भौतिकी के अपने महानतम सिद्धांतों के लिए मानव सभ्यता के इस सबसे महान वैज्ञानिक को आज ही के दिन 9 नवंबर 1921 की तारीख को नोबेल पुरस्कार भी मिला था। आज इस तारीख पर चलिए हम आपको बताते हैं कि इस महान वैज्ञानिक ने जीवन भर न केवल मानव सभ्यता के विकास के लिए अद्वितीय खोज की बल्कि सुखी जीवन जीने के रास्ते भी दिखाए। यहाँ उनकी महानतम खोजों का ही नतीजा था कि मौत के बाद उनका पोस्टमार्टम करने वाले वैज्ञानिक ने उनका दिमाग बिना परिवार की अनुमति के चुरा लिया था और 224 टुकड़े करके अलग-अलग वैज्ञानिकों के रिसर्च के लिए भेज दिया था। Einstein का जन्म 14 मार्च अठारह सौ उन्यासी को जर्मनी में वुर्टेमबर्ग के उल्म में हुआ था। धर्मनिरपेक्ष यहूदी माता-पिता की संतान Einstein लंबे समय तक सिर्फ एक लक्ष्यहीन मध्यवर्गीय युवा थे। इसके बाद उन्होंने 1915 में सामान्य सापेक्षता का सिद्धांत विकसित किया। इसके छह साल बाद यानी 1921 में उन्हें भौतिकी के लिए नोबेल शांति पुरस्कार मिला। इसके पहले पाँच साल की उम्र में पहली बार कंपास से उनकी मुलाकात हुई थी। उन्हें कंपास देखकर बहुत आश्चर्य हुआ था। हालांकि इसके उनके मन में ब्रह्मांड की अदृश्य शक्तियों के प्रति आजीवन आकर्षण को जन्म दिया। इसके बाद 12 साल की उम्र में पहली बार ज्यामिति की किताब को देखा था। इसे वह प्यार से अपनी पवित्र छोटी ज्यामिति पुस्तक कहते थे। महान वैज्ञानिक Albert Einstein को 1921 में 9 नवंबर को ही भौतिक शास्त्र का नोबेल पुरस्कार देने का फैसला किया गया था।